नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर पर दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहदी महतोपून जानकारी को ले करके जिहां आए जानते हैं सिर्फ दो रुपे में किस तरीके से आप निकाल सकते हैं दातों के कीड़े दूद की तरह आपके दांत चमकने जैसी समस्या से जूज रहे हैं दात का दर्द हमारी जीवन शेली को बुरी तरह से प्रभावित करता है यूं कहें कि दर्द के मारे लोग चैन से सो भी नहीं पाते हैं पहले जानते हैं दात के दर्द की असली वजह क्या क्या होती है जैसा कि सभी जानते हैं कि खाना खाने इसके होने वाली पीडा असहनिय होता है इसलिए लोग डॉक्टर्स से संपर्क करते हैं लेकिन आपको मालूम होगा कि इसका इलाज भी उतना ही महंगा होता है जितना की पीडा आज कल हम आपको बताएंगे एक ऐसे घरेलू नुस्खों के बारे में जिसे अपनाने के बाद डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको और दात का दर्द छूम अंतर की तरह गायब हो जाएगा जिहां आए जानते हैं इन्हीं नुस्खों को जिहां आज हम जिस नुस्खे के बारे में बताने जा रहे हैं वह बेहद ही आसान और असरकारक है जिसमे दो चीजों की जरूरत होगी आपको एक चुटकी पानवाला चूना और एक चुटकी फिटकिरी का चून अब इसमें कुछ बुंदें पानी की डालकर हम एक ऐसा पेश्ट तयार करेंगे जो किटारूं का सत्यानाश कर देगा अब इसे अच्छी तरह मसल कर इसका पेश्ट बात है जब यह पेश्ट बनकर तयार हो जाता है तब इसे तीली की मदद से उन दांतों पर लगाएं जिसमें कीड़े लग गए हो यानि कीड़ों ने जिसे जकड रखा हो यादि आप उस दांत के ऊपर यह पेश्ट लगाते हैं तो कीड़े मर जाएंगे और कभी भी दां उसका सबसे सस्ता और सुईधा जनक है जिसे आप में से हर कोई अपना सकता है आप अपने दांतों पे असर देख सकते हैं ये बहद ही असर कारकूपाएं हैं बस आपको करना होता है जब भी आपको लगे कि आपके दांत खराब हो रहे हैं आप पहले ही उस पर ये जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं कौर बेहदे महतोपूने जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों